एक छोटे से शहर में एलेक्स नाम का एक यूवक रहता था। उसके बड़े सपने और महत्वा कांक्षाई थी लेकिन आलस्य ने उसे रोक रखा था। उसका कमरा अस्तव्यस था और वह अपना अधिकांच दिन काम टालने में बिताता था। जैसे जैसे समय बीता गया एलेक्स को अपने आलस्य के परिणामों का एहसास हुआ। वह समय सीमा से चूप गया, अपने दोस्तों को निराश किया और खुद को मुसीबत में फसा हुआ महसूस किया। फिर भी वह अपनी आदतों से मुक्त नहीं हुपा रहा था। एक दिन ए आकमचिंतन का क्षण महसूस किया। उसे एहसास हुआ कि अगर वह अपने आलस्य पर काबू पास सके तो वह बहुत कुछ करने में सक्षम है। बदलाव के लिए द्रिट संकल्पित एलेक्स ने प्रेरना लेनी शुरू कर दी। उन्होंने प्रेरत कुस्तके पढ़ी, चोटी शुरूआत की। उन्होंने एक दैनिक दिंचर्या बनाई, प्राप्त करने योग्य लक्षन निर्धारित किये और रास्ते में आने वाली हर चोटी जीत का जश्न मनाया। एक ही बार में सब कुछ बदलने की कोशिश करने के बजाए। एलेक्स ने चोटी प्राप्त की। उन्होंने एक दैनिक दिंचर्या बनाई, प्राप्त करने योग्य लक्षन निर्धारित किये और रास्ते में हर चोटी जीत का जश्न मनाया। बेशक यात्रा आसान नहीं थी। रास्ते में एलेक्स को असफलताओं और चुनौतियों का सामना करना पड़ा लेकिन उसने हार नहीं मानी। प्रत्यक बाधा के साथ वह सफल होने के लिए मजबूत और अधिक द्रिड होता गया। सौभाग्य से एलेक्स अपनी यात्रा पर अकेला नहीं था। उसके दोस्त और परिवार वाले थे जो उस पर विश्वास करते थे और हर कदम पर उसका साथ देते थे। उनके प्रोत्साहन ने उन्हें कठिन समय में भी आगे बढ़ने की ताकत दी। फिर एक दिन ऐसा हुआ। एलेक्स के पास एक निर्नायक खशन था। उसे एसास हुआ कि एक मात्र चीज जो उसे रोक रही थी वह वह स्वयम था। यदि वह अपना जीवन बदलना चाहता है तो उसे जिम्मेदारी लेनी होगी और इसे पूरा करना होगा। नए द्रिट संकल्प के साथ एलेक्स ने कारवाई की। उन्होंने अपने कमरे की सफाई की अपने जीवन को व्यवस्थित किया और नए उर्जा और जुनूर के साथ अपने लक्षों को और धीरे धीरे लेकिन निश्चित रूप से एलेक्स का रूप बदलना शुरू हो गया। वह पहले से कहीं अधिक अनुशासित, केद्रत और प्रेरित हो गये। उनकी महत रंग लाई और उन्हें अपने प्रयासों का परिणाम दिखना शुरू हो गया। अब एलेक्स रहा है। उसने अपने लक्ष हासल किये हैं, अपनी बाधाओं पर काबू पाया है और दूसरों को भी ऐसा करने के लिए प्रेरित किया है। और जब वह अपनी यात्रा पर पीछे मुड़ कर देखता है, तो उसे एहसास होता है। अंत में एलेक्स की यात्रा हमें सिखाती है कि परिवर्दन संभव है। चाहे हम कितना भी अटका हुआ महसूस करें।